हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel marine world में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि RPF police constable कैसे बने और इससे जुड़ी सारी जानकारी मैं आप लोगों को आज के इस वीडियो में दूंगा। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो अपने फ्रेंड के साथ इसे शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में आप RPF police constable कैसे बने, रेलवे में पुलिस कांस्टेबल बनने के लिए क्या करें, इससे संबंधित पूरी जानकारी डिटेल में पाएंगे। जैसे कि आप इसमें RPF police constable क्या है, RPF police constable कैसे बने, इसके लिए योग्यताएं क्या क्या होती हैं, एज लिमिट कितनी होती है, साथ ही इसके लिए फिजिकल रिक्वायरमेंट्स क्या है, इसके अलावा आरपीएफ में पुलिस कांस्टेबल बनने की सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, इनकी सैलरी कितनी होती है, इससे संबंधित पूरी जानकारी हम आपको आज के इस वीडियो में डिटेल में देने वाले हैं। दोस्तों, अगर आप भी RPF police constable बनना चाहते हैं या रेलवे में पुलिस कांस्टेबल की नौकरी पाना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए ही है, इसीलिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, यदि हम रेलवे विभाग की बात करें तो रेलवे विभाग सबसे अधिक रोजगार देने वाला क्षेत्र बन गया है, जो हर साल कई पदों पर भर्ती का आयोजन करता है, जिसके लिए लाखों युवा आवेदन करते हैं, लेकिन कुछ ही युवाओं को नौकरी मिल पाती है, क्योंकि इस कंपटीशन के दौर में जॉब मिल पाना काफ़ी मुश्किल हो गया है। अगर आप भी इस कंपटीशन के दौर में जॉब पाना चाहते हैं तो आपको इसके लिए काफ़ी कड़ी मेहनत करने की ज़रूरत है, तभी आप रेलवे में RPF police constable बनने के सपने को पूरा कर पाएंगे। तो चलिए दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और जानते हैं RPF police constable क्या है, RPF police constable कैसे बने, इसके लिए क्या क्या क्वालिफिकेशंस होती हैं, इससे जुड़ी पूरी जानकारी हम आपको आज के इस वीडियो में देते हैं। दोस्तों, यदि हम RPF police constable की बात करें तो RPF police constable को रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स और हिंदी में रेलवे सुरक्षा बल कहा जाता है। आपको बता दें कि भारतीय रेलवे विभाग में RPF police constable सुरक्षा बलों के पुलिसकर्मियों के रूप में काम करते हैं, जैसे रेल यात्रियों की सुरक्षा करना, रेलवे सुविधाओं की गतिविधियों पर नज़र रखना, साथ ही इस्तेमाल की जाने वाली वस्तुओं की निगरानी करना और रेलवे की संपत्ति को नुकसान पहुंचाने वालों को गिरफ्तार करके अपराधियों के खिलाफ मुकदमा चलाना और इसके अलावा भी उन्हें कई अन्य काम जिम्मेदारी के साथ पूरे करने होते हैं। तो आइए आगे जानते हैं कि RPF police constable बनने के लिए क्या क्या योग्यताएं होनी चाहिए। दोस्तों, यदि आप आरपीएफ में पुलिस कांस्टेबल बनना चाहते हैं तो आपको किसी भी मान्यता प्राप्त हाई स्कूल से 10वीं कक्षा और 12वीं कक्षा पास करनी होगी। इसके अलावा आपको आरपीएफ में पुलिस कांस्टेबल बनने के लिए भारतीय नागरिक होना जरूरी है, ये अनिवार्य है। दोस्तों, आरपीएफ में पुलिस कांस्टेबल बनने के लिए आपकी मिनिमम एज 18 साल होनी चाहिए और मैक्सिमम 25 साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। इसके अलावा आरपीएफ में पुलिस कांस्टेबल बनने के लिए ओबीसी कैटेगरी के कैंडिडेट्स और एससी एसटी कैटेगरी के कैंडिडेट्स को मैक्सिमम एज लिमिट में सरकार के द्वारा कैटेगरी वाइज कुछ छूट दी जाती है। ओबीसी कैटेगरी के कैंडिडेट्स को मैक्सिमम एज लिमिट में 3 साल की छूट दी जाती है। वहीं एससी एसटी कैटेगरी के कैंडिडेट्स को मैक्सिमम एज लिमिट में 5 साल की छूट दी जाती है।
वहीं दिव्यांगों और अन्य कैटेगरीज के कैंडिडेट्स को मैक्सिमम एज लिमिट में 6 से 10 साल की छूट दी जाती है। दोस्तों, बात करें RPF police constable बनने के लिए फिजिकल रिक्वायरमेंट्स की, तो पहले हम मेल कैंडिडेट की फिजिकल रिक्वायरमेंट के बारे में जान लेते हैं। मेल कैंडिडेट की हाइट 165 सेंटीमीटर होनी चाहिए। SC ST category के कैंडिडेट्स की हाइट कम से कम 160 सेंटीमीटर होनी चाहिए। छाती बिना फुलाए 80 सेंटीमीटर होनी चाहिए और फुलाकर 85 सेंटीमीटर होनी चाहिए। साथ ही इसमें रिजर्व कैटेगरी के कैंडिडेट्स को कुछ सेंटीमीटर की छूट दी जाती है। दोस्तों, दौड़ की बात करें तो मेल कैंडिडेट्स को 1600 मीटर की दौड़ 5 मिनट 45 सेकंड में पूरी करनी होती है। दोस्तों, आपकी आई साइट 6/6 और 6/9 होनी चाहिए। दोस्तों, RPF police constable बनने के लिए आप शारीरिक और मानसिक रूप से स्वस्थ और फिट होने चाहिए। बात करें फीमेल कैटेगरी के कैंडिडेट की फिजिकल रिक्वायरमेंट्स की, तो इनकी हाइट कम से कम 157 सेंटीमीटर होनी चाहिए। SC ST category के फीमेल कैंडिडेट की हाइट कम से कम 152 सेंटीमीटर होनी चाहिए। इनकी दौड़ की बात करें तो फीमेल कैटेगरी के कैंडिडेट को 800 मीटर की दौड़ 3 मिनट 40 सेकंड में पूरी करनी होती है। इनकी आईसाइट की बात करें तो फीमेल कैटेगरी की आईसाइट 6/6 और 6/9 होनी चाहिए। इन्हें शारीरिक और मानसिक रूप से स्वस्थ और फिट होना चाहिए और फीमेल कैटेगरी के कैंडिडेट को किसी भी तरह की कोई बीमारी से पीड़ित नहीं होना चाहिए, तभी आप RPF police constable बन सकते हैं। दोस्तों, यदि आप आरपीएफ में पुलिस कांस्टेबल बनना चाहते हैं तो आपको किसी भी मान्यता प्राप्त हाई स्कूल से 10वीं और 12वीं कक्षा पास करनी होगी। उसके बाद आपको रेलवे में पुलिस कांस्टेबल बनने की तैयारी शुरू कर देनी चाहिए, क्योंकि आरपीएफ में पुलिस कांस्टेबल बनना इतना आसान नहीं है। इसके लिए आपको काफ़ी कड़ी मेहनत करनी होगी। साथ ही आपको अपनी फिटनेस पर अधिक ध्यान देना होगा। इसके अलावा आपको अपनी हाइट, चेस्ट, रनिंग को परफेक्ट करना होगा। साथ ही आपको फिजिकली स्वस्थ होना होगा। यदि आप सभी योग्यताओं और मानदंडों को पूरा करते हैं तो आप आरपीएफ में पुलिस कांस्टेबल की पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, आरआरबी हर साल RPF police constable की भर्ती आयोजित करता है, जिसकी जानकारी इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर या फिर एडवर्टाइजमेंट के माध्यम से दी जाती है। इसके लिए आपको ऑनलाइन अप्लाई करना होगा। अप्लाई करने के कुछ दिनों के बाद आपको RPF police constable की ऑनलाइन कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट, जिसे कि सीबीटी के नाम से जाना जाता है, इस एग्ज़ाम में अपीयर होना होता है। इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई करना होता है। दोस्तों, ये एग्ज़ाम टफ होती है, इसके लिए आपको काफ़ी पढ़ने की ज़रूरत होती है। आपको बता दें कि ये एग्ज़ाम 4 पार्ट्स में डिवाइडेड है। यदि आप इन 4 चरणों की एग्ज़ाम को सफलतापूर्वक पास कर लेते हैं तो आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद RPF police constable की ट्रेनिंग के लिए भेजा जाता है और ट्रेनिंग पूरा होने के बाद आपको RPF police constable के लिए नियुक्त किया जाता है। दोस्तों, अगर आप RPF police constable बनना चाहते हैं तो आपको 4 चरणों की एग्ज़ाम को पास करना होता है। पहले आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होता है, इसके बाद फिजिकल इफिशिएंसी टेस्ट होता है, इसके बाद फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट होता है, इसके बाद मेडिकल टेस्ट होता है और आखिर में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है। दोस्तों, यदि आप सभी चरणों की एग्ज़ाम को सफलतापूर्वक स्टेप बाय स्टेप क्लियर कर लेते हैं तो आपको रेलवे विभाग में RPF police constable के लिए के पोस्ट पर सिलेक्ट किया जाता है। दोस्तों, बात करें RPF police constable exam के सिलेबस की, तो इस एग्ज़ाम में आपसे general intelligence, general awareness, general knowledge and reasoning, arithmetic और जनरल इंग्लिश से आपसे सवाल पूछे जाते हैं। यदि आप इस सिलेबस का ठीक तरीके से स्टडी करते हैं तो आप निश्चित रूप से RPF police constable exam pass कर सकते हैं। दोस्तों, अब हम बात करते हैं कि RPF police constable exam की तैयारी कैसे करें। दोस्तों, इसके लिए सबसे पहले आपको RPF police constable exam से संबंधित पूरी जानकारी हासिल करनी होगी। आपको RPF police constable exam की तैयारी के लिए एक टाइम टेबल निर्धारित करनी होगी और उस टाइम टेबल के अनुसार ही पढ़ाई करनी होगी। RPF police constable के एग्ज़ाम पैटर्न को आप अच्छे तरीके से समझने की कोशिश करें। आपको RPF police constable exam के सिलेबस को समझना होगा और उन सब्जेक्ट की अच्छे तरीके से स्टडी करनी होगी। दोस्तों, आप डेली न्यूज़पेपर पढ़ें। RPF police constable exam के आप प्रीवियस 2 से 3 साल के क्वेश्चन पेपर को इकट्ठा करें और उन क्वेश्चन पेपर्स को सॉल्व करने का प्रयास करें। दोस्तों, RPF police constable exam की तैयारी के लिए आप कोचिंग क्लासेस भी ज्वाइन कर सकते हैं। दोस्तों, RPF police constable exam की जानकारी के लिए आप इंटरनेट या यूट्यूब की मदद ले सकते हैं। दोस्तों, RPF police constable exam में सभी क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव टाइप से पूछे जाते हैं और आपको एक सवाल के 4 ऑप्शन दिए जाते हैं जिसमें आपको सही जवाब का सिलेक्शन करना होता है। यदि आप गलत जवाब चुनते हैं तो आपके 1/3 मार्क्स काटे जाते हैं। इसीलिए आप इस एग्ज़ाम के समय आप निगेटिव मार्किंग का ध्यान रखें। दोस्तों, यदि हम RPF police constable की सैलरी की बात करें तो इनकी सैलरी 5,200 रुपये से लेकर 20,200 रुपये मंथली तक होती है। साथ ही इन्हें ग्रेड पे 2,000 रुपये मिलता है। इसके अलावा इन्हें HRA, DA, TA और भत्ते भी दिए जाते हैं। लेकिन अब 7वें वेतन आयोग के मुताबिक उनकी सैलरी में काफ़ी इजाफा हुआ है, इसीलिए इनकी सैलरी इससे अधिक भी हो सकती है। दोस्तों, अब मैं आप लोगों को RPF police constable बनने से रिलेटेड स्टूडेंट्स के द्वारा अधिकतर बार पूछे जाने वाले प्रश्नों को आप लोगों के साथ एक एक कर डिस्कस कर देता हूं। पहला सवाल है, आरपीएफ के लिए क्या क्या योग्यताएं हैं? तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि RPF police constable बनने के लिए भारतीय नागरिक होना चाहिए और किसी मान्यता प्राप्त हाई स्कूल से आप 10वीं और 12वीं कक्षा पास किए हुए होने चाहिए। दूसरा सवाल है, RPF police constable बनने के लिए एज लिमिट क्या होनी चाहिए? तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि RPF police constable बनने के लिए आपकी मिनिमम एज 18 साल होनी चाहिए और 25 साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। साथ ही ओबीसी और एससी एसटी कैटेगरी के कैंडिडेट्स को सरकार के द्वारा मैक्सिमम एज लिमिट में कैटेगरी वाइज कुछ छूट दी जाती है। तीसरा सवाल है, RPF police constable बनने के लिए हाइट कितनी होनी चाहिए? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि RPF police constable के लिए हाइट मेल कैटेगरी के कैंडिडेट्स की हाइट 165 सेंटीमीटर और फीमेल कैटेगरी के कैंडिडेट की हाइट कम से कम 157 सेंटीमीटर होनी चाहिए। चौथा सवाल है, RPF police constable के क्या क्या कर्तव्य हैं? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि RPF police constable के कर्तव्यों की बात करें तो ये इन्हें रेलवे यात्रियों की सुरक्षा करना, रेलवे सुविधाओं की गतिविधियों पर नज़र रखना, साथ ही इस्तेमाल की जाने वाली वस्तुओं की निगरानी करना और रेलवे की संपत्ति को नुकसान पहुंचाने वाले लोगों को गिरफ्तार कर अपराधियों के खिलाफ मुकदमा चलाना आदि काम RPF police constable का होता है। पांचवा सवाल है, आरपीएफ में भर्ती होने के लिए कितनी परीक्षाओं से गुजरना होता है? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि आरपीएफ में भर्ती होने के लिए 4 चरणों की एग्जाम से गुजरना होता है। Computer based test, physical efficiency test, physical standard test, medical test और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया कि RPF police constable कैसे बने और इसके बारे में मैंने आप लोगों को आज के इस वीडियो में डिटेल से बताया है। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो अपने फ्रेंड के साथ इसे शेयर जरूर कीजिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी अन्य टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।